आप देखे हैं लाइफ सेवन नमस्कार लाइफ सेवन विसेश में आपका स्वागत है मैं हूँ ग्यान डंजन दोस्तों बिसेश में आज हम चर्चा करेंगे जैराम ने भरी हुंकार अकेले लड़ेंगे चुनाओ जिहाँ दोस्तों जिस तरह से लगातार ये बाते चर्चा में आ रहे थी कि भाजपा लगातार जैराम से संपर्क किये हुए है भारती जंता पार्टी चाहती है कि जैराम महतों उनके साथ गटबंधन करें चुनाओ लड़ें और इस चर्चा पर आज जैराम महतों ने स्वेंग मुहर लगा दी उन्होंने कहा कि पार्टी के एक महा सचीक अस्तर के पदाधिकारी उनसे लगातार संपर्क में थे और वो चाहते थे कि गटबंधन करके चुनाओ लड़ा जाए जारकन विधान सभा का चुनाओ लड़ा जाए और उन्होंने ये भी कहा कि लोग सभा चुनाओ के समय भी उनसे संपर्क किया था और बहराल अब जो उन्होंने घोसना की है आज प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फरेंस किया प्रेस कॉन्फरेंस में कई बाते उन्होंने रखी खास करके जो अभी न्युक्ती पत्र बाटे गये हैं दो दिन पहले मुख्यमंत्री हैमन सुरेन ने जो न्युक्ती पत्र ब माटे गए हैं उसमें नौकरी दी गई है और उन्होंने इस पर सवालिया निशान खड़ा किया हलांकि ये भी कहा कि JPSC के अंतरगत 40% सीट ओपन रहते हैं लेकिन उन 40% सीटों में भी सरकार को ऐसे नियम बनाने चाहिए जैसा कि उरीसा गुजरात या अन्परदेशों में ब रखा हैमन सरकार पर भी सवाल खड़े किये लेकिन राजनितिक अस्तर पर जो बाते ही उन्होंने प्रेस कांफरेंस किया था इसी मुद्दे को लेकर किया था प्रेस कांफरेंस कि जो 60-40 वाला मामला था जो नियुक्तियां हुई है उसमें किस तरह से बाहरी लोगों को ला करता है कि जैराम के बकॉल जैराम वो किसी भी राजनितिक दल से विधान सवा चुनाव में समझोता नहीं करेंगे इस बीच भाजपा के गुना महतो एक नेता पुर्वकार समीती सदस्ते उन्होंने पार्टी की प्रात्मिक सदस्ता से इस्तिफा दे करके जे बी के एसस ज वो कैंडिडेट हो सकते हैं गोमिया विधान सवा से जिसा कि लोग सभा चुनाव में आपने देखा था कि गोमिया में जैराम महतों ने लीड ली थी अब सवाल ये उड़ता है कि जो लगातार चर्चाएं चल रहे थी कि भाजपा के एक बड़े कत्के प्रदेसस्तर के नेता लगातार जैराम महतों से बाचीत कर रहे थे उनके साथ गड़बंधन के ओफर दे रहे थे और इस बीच जैराम महतों कल दिल्ली भी गए थे चर्चा ये भी है कि जैराम महतों की दिल्ली में भाजपा के किसी नेता से बाचीत हुई है हलांकि पार्टी का ये कहना है कि जैराम महतों चुनाव आयोग में जा करके अपनी पार्टी के रिजिस्ट्रेशन की बात करने के लिए गए थे साथ ही साथ उनके एक सहीयोगी जो हैं देवंधनात महतों उनको उनका इलाज चल रहा उनको भी देखने गए थे खैर ये अलग बाते हैं लेकिन जो उन्होंने खुल कर कहा और पहले तो उन्होंने 55 सीटों 50 से 55 सीटों पर लड़ने की बातें कही थी अब जब पलामू छितर का दौरा कियें उसके बाद से उनका ये कहना है जैराम महतों का कि अधिकांस सीटों पर चुनाव लड़ेंगे उनके से ये भी सवाल किया कि विदेशी फंडिंग आपको मिल रहे हैं तो उन्होंने कहा कि हाँ हमारे प्रवासी मित्र जो है वो पैसे भेज रहे हैं उन्होंने अपना यूपी आई दिखाने का कोसिस किया कि आप देख लीजिए मैं आपको कोड भी दे देते हैं मेरा एक पार्टी ने अब तक विधान सभा चुनाओं को लेकर आजसू को पेंडूलम बना के रखा है और उस बीच जो बातें चल रही थी पेंडूलम बनाने के पीछी की वज़ा आप समझ रहे हैं कि लगातार भारतियन्ता पार्टी के लोग जैराम के भी संपर्क में थे और आजस हो सकता है कल देर साम सिवराज सिंग चवहान जो चुनाओ प्रभारी हैं जारखंड विधान सभा के चुनाओ प्रभारी हैं उनसे भी सुदेश महतों ने मुलाकात की और मुलाकात के दौरान विधान सभा चुनाओं पर जो हरसो बातें भी हुई विधान सभा चुनाओं क का मामला पर जो जो मेरे पास जानकारी आई वी है सीट सेरिंग के मामले पर किसी तरह की बातें नहीं हुई है साथ तोर पर ये कहा गया है कि सीट सेरिंग को लेकर के प्रदेश अस्तर में बैठक होगी प्रदेश अस्तर में बैठक होने के बाद वहीं से फैसला होगा तब आला कमान उस पर मोहर लगाएगी तो जाहिड तोर पर अभी सुदेश महतों को और इंतिजार करना होगा भले ही तीन दिन से वो दिल्ली में थे अभी साहसे केंद्रिय ग्रीह मंतरी से मिलना था नहीं भेंटो पाई भाजबा से जो जानकारी प्राप्त भी है भाजबा सुत्रों से जो जानकारी मिल रही है जिन जिन प्रदेसों में चुनाओं होने हैं और जिन जिन दलों के साथ गटबंधन होने है उसमें साफ तोर पर ये कह दिया गया है कि गटबंधन या जो भी चुनाव से संबंधित जो भी चीजें तै होंगी वो प्रदेश अस्तर पर चाहे हो मारास्टा का चुना हो जारखंड का चुना हो हर्याना का चुना हो जम्मु कस्मीर का चुना हो जो प्रदेश अस्तर पर जो संगठ है न उसमें जो प्रभारी बनाये गए हैं उनके बीच बाचीत होने के बाद अंतिम मुहर जब लगेगी तब ही जा करके कोई भी प्रदेश अस्तर के नेता जो गटबंधन दल में सामील है वो आ करके उस मिसे पर अपनी बातों को रखेंगे लेकिन सीधे गटबंधन की बात करने के लिए कोई नेता सीधे अगर आला कमान के पास जाएगा तो वो बातें नहीं हो पाएंगी ये असपस ट्रूप से संकेत दे दे दिये गया है तो जाहिर तोर पर अब जब भी बातें होगी आजसू के साथ तो वो बातें होगी प्रदेश अस्तर पर अब सुदेश महतों दिल्ली जाएं कहीं जाएं गटबंधन को लेकर कि वो अलग चीज़े हैं यहीं साब तोर पर जो इस्तिती बनी ही वो पेंडूलम वाले इस्तिती सुदेश महतों की अभी फिलवक्त द ज़्यादा किसी को नुकसान करता हुआ दिख रहा है तो वो आजसू पाटी ही दिख रहा है और भाजपा इसका भी आकलन कर रही है पहले हम आपको सुनाते हैं कि आज के प्रेस कॉनफरेंस में विबिन सवालों के जवाब में जैराम महतों ने क्या कहा तो कैसे करेंगे आप उसके लिए हम लोग सुझाव देना चाहेंगे कि इस परकार से बीसी टू का अपने के ट्राइब किया है सेंट्रल लिस्ट में ओवी सी है और जब राज में आता है तो बीसी वान बीसी टू बन जाता है तो इस सुझाव मरा रहेगा कि आप जेनरल व देन कि आएक हमें के भीच कि अधार हो गारा कि आए संद्रा बर्ट Γयंगे मैं ओ धर्धर नियहीं नहीं है कि अगर आप प्रमान देंगे तो अबले हैं उनको सब्सक्राइब करते हैं इसके लिए हम लोग भी सुने हैं ये चर्चाएं हम तक आई हैं और ऐसी चीजों से आप इनकार भी नहीं कर सकते हैं आपको विदेशों से भी फंड आ रहे हैं उसके बारे में कुछ बताएं हैं अगर आप जब भी समय दीजेगा तो मेरा फॉंड पेश आमने विदान सब्सक्राइब कर आए हैं एक रुपे से लेकर दस जब दिश्यार तका हैं वो प्रवसी मजदू जो दुबए इस मेरा अब पिछले बार लोग केंगे वाज़े लेकिन जावा लूग प्लावन कर दोरा वी हैं तो वहां भी दो तीन सेट ऐसे दिखी जहां आप आसार दिखी तो लियाज आप भी आज जैसे समय बितेगा हमारे सेटों की संख्या बढ़ेगी तो बिजेपी ने साथ से आड़ सि अब आप बाधा में अब आप आज पर महासर चीव अगठान महामंतरी सर अबलिक महासर चीव अगर सर्फभार करें अगर सर्फ त्र की आपका नेतुनबर करें अगर तो जहां वेतर हैं और हम लोगा लगता है कि साहिए उस तरह से हमारे जो इवाहें पकाने उनके साथ बैठें किने तो उस पर कई बातचित हुई नहीं और हम लोगा अपने अस्पर से आपने आपको वेतर कैसे करें इस पर काम करते हैं विधान सब्सक्राओ के साथ आपको ब्ह lav करें दोगाएं हम लोगा हम ख्रत लडेंगे और उसे साहरें के सब्सक्राओं आघ यह एकम तरह कर रहें पर देखिए अगर राज्यों की खनीश पर राज्य को भागेदारी मिल रही है या फिर राज्य को नियंकन देने की बात करे जा रहे तो यह स्वागत ही हो गिया है जो कि देखिए दिल्ली में बैठे लोग नहीं समझ पाते हैं राज्य की समस्या को और यह मनमानी होती है दि पर देखिए उनकी मानकियत का ही अधिकार देते हैं जी हमारी जो बर्युपादिश मौद हैं वह स्वास्त हैं गुरांची मिल नहीं आए थे पका चल लोगे दिल्ली चलेंगे हैं लेकिन कहां को अंपिदेंसिल उनका इलाज चल रहा है नहीं मिठ पाए तो हम पहले करेगा यह जनता का भी फिड़ेक जो सर्वेटीव करने जाएगी वह तही करेगी एसक्रीम केमेंटिक पास रिपोर्ट मोचीगी वह तही करेगी संसथी बोल्ट तक जो आएगी महां तही होगी इसमार थोपे दो लेटब नहीं गिए जाएंगे और नहीं केंद्र अध्यक स्थे जिंस्यून के मित्रता है, गरी मित्रता है, उप्रयू परियू के थे मेट है उनको भी बोल्ट हम लोगो अभी तक ते नहीं है कि सलने हें लेंगी जैटाने वह जारेंगे जारेंगें अभी कहीं किसी का तई नहीं हुआ है इसा भी हम आते हैं अवी तक किसी कर प्रत records है हिसे उसे आक़ बाक्षित हो गहीं हें किसी जए वहार हो रही है और बहुत वर्टी स्यानी हें है अब कर लेकी है और मिखिए सब्सक्रणाब करक् ludzie आ सब्सक्राइब में ढंक शेर्सक्राइबा कर सब्सक्राइब कि डिनिया रहा है हमारे सवी प्र्थ्यासियों का परफॉमस बंया रहा है गोल्ट पर्थ्यासिक की एस सच्ते हाइव चोंकि आई चिनाव नहीं लड़ती उसमें हम लोग कहते हैं कि संभावना बढ़ेगी कि लोग सवा में जिनको आपसर मिलेगा अब जिदान सवा में फ्रॉसा लेकिन कुछ चेहरे हैं जो रिपीड भी किया जाएगा तो वो संगठनते ही करेगी वहां का जो फिड़वेक सामने निकल करेगा को सारी सीथते ही करे करेगी क्या अमीत माथ आपके साथ आएंगे बिल्कुल दिखिया को लेकर हमेशा एक स्वादत कर नजरिया हम लोग तीम में रहा है चो कि जब आम तोनों के स्टार्ट हुआ था उन्होंने जमें को छोड़ने काम किया था तो मुझे लगता है कि अगर वाते हैं तो उनके हम लोग अप्रत्यासियों की पहरी लिस्ट का बाने की संभावना है हमें लगता है कि इस महिने में है चुके अचनी यमिना तो ख्यतिवारी का प्रधान राज्य है तो ख्यति करते करते पहरी लिच्ट आप से रोके सामय होगी है तरह सम्हेसरा भी एक चिप्टी निकाले हैं और वह भी एक आपको बनागी राम है तिससर भिकल्भ भुरा है अपने साथी जाएंगे हो हाँ हमारे परतिने मंदल उस मेठीद में जाएंगे जो राची को निक्रिप करते हैं अगर देरेंद्री जी होते तो इसी परसिती में दिपगदा हैं विराट जी हैं बहुत हरे हैं साथी वो जा के उस बेटे में भाग लेंगे और अपनी राई को रखेंगे जी सरव मुट्था के तरफ आपको देख रहे के अधार करें जी तरह से दो तरह बढ़ चुका है इंडिया गण बंदरों के अंडिया करें जी हम लोग तिसरे विकल्प के और बढ़ रहे हैं और अगर विचार धाराईश हमान चलती है तो बढ़ आप हम लोग आई एक साथ पार्टी के रिश्टेशन का शावाल है उस भी पड़ाव की हो रहे है और हमें आसा है कि एक सप्ता के लिए टारों लोग का पार्टी का रिश्टेशन नम्बर अलट्मेंट कर दिया जाए तो कुछ तुर्टी आई चुकि कुछ लोग केंद्र तक पहुंचे थे हैं कि अम यह आपने सुना अलग-अलग सवाल पर जो साफ गोई के साथ जैराम महतो ने जवाब दिया दो तीन चीजे मारके वाली हैं सिल्ली सीट फस्ता हुआ दिख रहा है हलांकि अभी टिकेट का बटवारा नहीं हुआ है जिस तरह से अमीत महतो के बारे में पॉजेटिव दिख कर दिया था ऐसे इस्थिति में अमित महतो का नाम जो उभर रहा है और पिछले दिनों भी चर्चा हो चुकी है कि संभावना है कि अमित महतो को जेवी के एसस सिल्ली से अपना प्रत्यासी बनाए अब देवेंदर महतो का क्या होगा ये देखना होगा लेकिन है जो इस्थि बिधानसवा की सदस्ता से इस्तिफए दे दिया था बिहार बिधानसवा सवागार में और उसमें जराम महतों मौहल ने कि उसमें छाये और। इसरे मोर्चो के लोकर के ये positive भी है बसरते के विचारधारा समान हो अब अगर विचारधारा समान होने की बात आती है तो विचारधारा समान में कई अन्य चीजें भी होती हैं विचारधारा समान ये होता है कि जारखंडी अस्तित्व की बात जो कही जाती है खतियान की बात जो कही जाती है उस मामले पर कौन से राजनितिक दल साथ में आते हैं सरजुराय के बारे में साफ तोर पर आपने देखा जदियू सरजुराय के बारे में उन्होंने स्पस्ट कर दिया कि उनके साथ कोई तालमिल नहीं हो सकता है तो अब रहा सवाल मुख्य रूप से जो चीजें आके अटकती है कि भले ही जैराम महतो ने कह दिया कि वो जो है सो भाजपा के साथ या किसी राजनितिक दल से संपर्क नहीं करेंगे लेकिन लगातार जिस तरह से भारती जन्ता पार्टी के लोग इनको लेकर के रनीती बनाने में जुटे हुए इनको लेकर के जो बाते चल रही है और अभी भी जो जानकारी है कि दिल्ली दर्बार में भी इनके नाम की चर्चा हो रही है दिल्ली दर्बार में भी भाजपा कि दिल्ली में जो बैठे लोग हैं वहाँ पर भी जैराम महतों को लेकर करके चर्चाएं हो रही क्योंकि भारती जनता पार्टी ने जो अमीज साहजी का कारिक्रम हुआ था बीस तारी को उसके बाद जो कूर कमीटी की बैठक हुई थी उसमें असपस्ट तोर से था कि जारकण में सत्ता पाने के लिए सत्ता के सत्ता में आने के लिए भारती जनता पार्टी को चुनाओं में अभी से जो है उसा पूरी ताकत जोग देनी हैं और इसके लिए पार्टी के सभी बढ़े नेता ओगले जमीन पर जा करके रोंदना होगा, जमीन को रोंदना होगा, जमीन रोंदना होगा, छेतर में भर्मन करना होगा, ये सारी चीजें लगातार भारती जन्ता पार्टी में चल रही है, और सभी नेताओं को दाई तो दिया जा रहा है, नेत्रतु के बात को भी असपस्ट कर दिय पहले नाम आ रहा था कि बाबुलाल मरांडी के नेत्रत्य में चुना लड़ेंगे अब सामुहिक नेत्रत्य की बात कहीं जा रही है लेकिन सवाल यह उठ रहे हैं कि आजसू का क्या होगा क्योंकि लगातार आजसू चाह रही है कि भाजपा से सीट सेरिंग की बात हो जाए सीट सेरिंग पर किलियर फॉर्मूला तै हो जाए और उसके बाद वो अपने चुनावी रननीती को आगे बढ़े हैं हलांकि सुदेश में तो लगातार छेतर भर्मन करना सुरू कर दिये हैं लेकिन जब तक सीटों का बटवारा नहीं होता है सीट सेरिंग का फॉर्मूला तै नहीं होता है क्योंकि आपको बताया था कि नौ सीटों पर आजसू पिछले चुनाव में अकेले चुनाव लड़के नौ सीटों पर दूसरे अस्थान पर थी लेकिन उसमें से चार सीट ऐ हैसो उससे बीस हजार वोट ज्यादा लाई थी लोहरदग्गा सीट की बात करता है लोहरदग्गा में भाजपा केंड़ेट उससे आगे थे कभी कमल की सोर भगत वहां से चुनाव जीते थे लेकिन उनकी पत्री निरू सांती भगत चुनाव नहीं जीत पाये थी जब साहान भूती के वोट भी थे उनके साथ तब भी चुनाव नहीं जीत पाये थी सुग्दे भगत कॉंगरेट से चुनाव जीते थे अब जो सीटे बच रही हैं क्योंकि भाजपा चंदन क्यारी सीट नहीं छोड़ सकती है भाजपा राजमहल की सीट नहीं छोड़ सकती है भाजपा जो है सिमरिया की सीट नहीं छोड़ सकती है भाजपा मांडू की सीट नहीं छोड़ सकती है तो जो इस्थिती बन रही है उसी स्थिती में क्या होता है जो पेंडूलम वाली स्थिती आसु की बनी ही ही है वो अब आगे क्या निरने होता है लेकिन इस बीच जैराम ने जो साफ किया है कि वो किसी भी राजनितिक दल के साथ समझोता नहीं करेंगे तब जैराम की हुंकार में कितनी ताक है था और चुनाव परणाम क्या आते हैं ये तो देखना दिल्चस्प होगा लेकिन इस बीच ये तो सच्चा ही मान के चलिए कि सभी राजनितिक जलों की के केंदर में चर्चा का भी से फिलाल जैराम मातों बने हुए हैं वेराल आज के भी से इसमें इतना ही आप हमारे साथ जुरे रहे हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार